Charan Singh Tewatia बोल रहा हूँ जिलाध्यक्ष।
कहाँ से?
हेलो।
कहाँ से कहाँ से बोल रहे हो?
हेलो। अरे भैया आवाज से ना आ रही Charan Singh Tewatia बोल रहा हूँ बीजेपी जिलाध्यक्ष।
बोलो।
आप कौन बोल रहे हैं?
पवन बोल रहा हूँ जी।
जेई।
हाँ जी।
पहले तो बोलने की तमीज सीख ले तू भैया पहले तो।
सुन मेरी बात तेवतिया साहब आप तो कुछ भी लग रहे हो।
हाँ हाँ। हम्म।
जिस जो लैंग्वेज आपकी बो, बोल रहे हो ना मैं कुछ भी नहीं लगवाता आपको जो करना कर लेना मेरा मेरा नाम लिख ले।
हम्म।
दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद है deshrojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। जनप्रतिनिधि हो या राजनीतिक और सामाजिक जीवन जीने वाले लोग, यानी कि ऐसे लोग जिनका सरोकार जनता और अधिकारियों कर्मचारियों के बीच में कोई सेतु का काम करता हो, ऐसे लोग जो किसी राजनीतिक दल से जुड़े हुए लोग हों और जनता की समस्याएं अधिकारियों के समक्ष उठाते हों, इनको माना जाता है जनप्रतिनिधि का दूसरा रूप, जो कि अधिकारियों के समक्ष जनता की बात रखते हैं। लेकिन यदि दोनों के बीच में, खासकर जो जनता के प्रतिनिधि बन रहे हो या जनता के नुमाइंदे भले ही चुने हुए ना हो, सामाजिक और राजनीतिक जीवन जीने वाले लोग और सामने सरकारी कर्मचारी अधिकारी, लेकिन यदि लहजा बदला हुआ हो, लहजे में कोई व्यक्ति के बोलने चालने के तरीके के अंदर अगर किसी प्रकार की ठसक हो, किसी प्रकार की कसक हो, किसी प्रकार का उसे आप कह सकते हैं कि दबाव बनाने की बात हो या सामने प्रतिवाद करने की बात हो, तो फिर वो होता है जो आज पलवल में हुआ। हुआ ऐसा कि भारतीय जनता पार्टी पलवल के जिलाध्यक्ष Charan Singh Tewatia ने बिजली विभाग के कनिष्ठ अभियंता को फोन किया। फोन पर उनके बीच में टेलीफोनिक कन्वर्सेशन में जो उनका चला सब कुछ, उसकी परिणति ये हुई कि कनिष्ठ अभियंता यानी कि जूनियर इंजीनियर जेई साहब को आज सस्पेंशन का ऑर्डर मिल गया, वो सस्पेंड हो गए। सोशल मीडिया पर एक ऑडियो वायरल हो रहा है, मैं आपको सुनवाऊंगा वो अभी। उस वायरल ऑडियो के अंदर भारतीय जनता पार्टी के जिलाध्यक्ष Charan Singh Tewatia और बिजली निगम के जेई, बिजली निगम के कनिष्ठ अभियंता पवन कुमार गर्ग के बीच में कन्वर्सेशन है। दोनों के बीच एक बार बातचीत बंद भी होती है, दोबारा बात शुरू होती है, और जब दोबारा बात शुरू होती है तो बात देख लेने से लेकर के और तू क्या बिगाड़ लेगा यहां तक पहुंचती है। बात यहां तक पहुंचती है कि तू कहां बैठा है वहीं आकर के तेरा इलाज कर देते हैं। यानी कि एक जो मैं आपको बता रहा था कि शब्दों की मर्यादा, शब्दों का चयन, बोलने का तरीका, इसके साथ साथ दबाव बनाने की बात जहां तक आती है, और या फिर जो मैं बता रहा था आपको कि जनता के लोग प्लस सरकारी कर्मचारी अधिकारी, आप इन दोनों को मान सकते हैं कि दोनों जनता के सेवक हैं अपने आप में।
जो खुद को सोकॉल जनता के प्रतिनिधि मानते हो, जिनको जनता ने चुना हो या राजनीतिक दलों ने किन्हीं की ड्यूटी लगाई हो कि वो एक सीढ़ी बने, सेतु बने जनता और राजनीतिक दल और अधिकारी और समस्याओं के बीच में। हुआ यूं कि Charan Singh Tewatia भारतीय जनता पार्टी पलवल के जो जिलाध्यक्ष हैं, उन्होंने आज या कल कभी किया होगा, क्योंकि आज वायरल हो रहा था वो ऑडियो और जेई पर एक्शन भी आज हुआ। भाजपा के जिलाध्यक्ष Charan Singh Tewatia ने कॉल किया बिजली निगम के अंदर काम करने वाले कनिष्ठ अभियंता को, जेई साहब को, और जेई साहब से कहा कि भैया जेई वहां का ट्रांसफार्मर बदल दे। जेई का लहजा है कि उनको किसी बिना किसी रिगार्ड के बात करने के सीधा ये कह रहा है कि बोलो। हुआ ये करता है कि जो जनता की सेवा करने वाले जिनके पास ड्यूटी है, जो सरकारी अधिकारी कर्मचारी हैं, अगर कोई जनता का प्रतिनिधि या जनता से जुड़ा हुआ सामाजिक राजनीतिक जीवन में जीवन जीने वाले व्यक्ति के अलावा अगर कोई आम आदमी भी फोन करे तो होना तो ये चाहिए कि सम्मान की भाषा में बात की जाए और दूसरी तरफ से भी सम्मान की बात, सम्मान दिया जाए। लेकिन यहाँ जो हुआ, आप पहले इस ऑडियो को सुने और खुद फैसला करें फिर।
हेलो। हाँ जी।
जय साहब, Charan Singh Tewatia बोल रहा हूँ, जिलाध्यक्ष।
है जी।
Charan Singh Tewatia बोल रहा हूँ, जिलाध्यक्ष।
कहाँ से?
हेलो।
कहाँ से कहाँ से बोल रहे हो?
हेलो। अरे भैया आवाज से ना आ रही, Charan Singh Tewatia बोल रहा हूँ, बीजेपी जिलाध्यक्ष।
बोलो।
आप कौन बोल रहे हैं?
पवन बोल रहा हूँ जी।
जेई।
हाँ जी।
पहले तो बोलने की तमीज सीख ले तू भैया पहले तो।
कैसे जी?
हैं? तुम ना बोलने की ना कहा कह रहे हो ना बोलो, मतलब कैसे बोले करें तो नहीं होना पता कैसे बोले करें।
कैसे? अरे बताओ तो सही, काम तो बताओ आप किस मैंने
ना काम तो जब बताऊं पहले तुम बोलने की वो सीख ले पहले तो। मुँह लगे तुम बेलगाम हेरे लगे ज्यादा, मतलब मुँह लगे तो ये पलवल में जितने भी जेई हैं।
क्या कह दी? आप क्या कहना चाह रहे हो ये बताओ मुझे आप पहले।
मैं न्यो कहना चाह रहा हूँ कि न्यो कहा के करें भीकू के नंगला में एक ट्रांसफार्म पास हुए करे और ट्रांसफार्म लगवा दीजिए।
सुन मेरी बात तेवतिया साहब, आप तो कुछ भी लग रहे हो, जिस जो लैंग्वेज आपकी बो, बोल रहे हो ना, मैं कुछ भी नहीं लगवाता।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म।
आपको जो करना कर लेना, मेरा मेरा नाम लिख ले, ठीक है?
तेरा इलाज ही करूंगा, जनता मत करे। तेरा इलाज करूंगा, जनता मत करे, तेरा इलाज करूंगा।
तू मेरा इलाज कर दे, अगर तू मर्द का बच्चा है, मेरा इलाज कर दे, देख ले मेरा नाम, चल आ जाते हो।
और यहाँ बीच में एक बार कॉल कट जाती है। उसके बाद भारतीय जनता पार्टी के जिलाध्यक्ष Charan Singh Tewatia दोबारा फोन करते हैं उन जेई को, और सुनिए दूसरी बार में क्या बात होती है।
हेलो।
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 बोलो।
हाँ, क्या क्या कह रहे हो जी साहब, आप बताओ क्या कह रहे? जब तो मैं बैठे हो, अब, अब बोलो क्या कह रहे तुम?
क्या कह रहे तुम? क्या कह रहे?
क्या कह रहे?
तुम क्या कह रहे?
तुझे इतने जूतान से मारूंगा तुझे वहीं आकर के तो याद रखेगा तू। है कहाँ से तुझे वहीं जूतान से काटूंगा, तुझे जेई बना दूंगा। तो सोच रहा हो ना तुम?
एक मिनट सुन मेरी बात, सुन मेरी बात।
हाँ। हाँ।
अगर तू अपने आप को लीडर समझ रहे हो ना, तो आप बहन के नकार फेंक दियो।
हाँ। तू मुझे नहीं बता दे फिलहाल कहाँ से करने, तू नहीं बता।
दे बस मुझे तू।
मैं एक्शन ऑफिस में बैठा हूँ आ जाओ।
हैं?
एक्शन ऑफिस में बैठा हूँ।
कौन से कौन से ऑफिस में?
एक्शन ऑफिस में बैठा हूँ मैं पलवल।
ठीक है, वहीं आ रहा हूँ मैं, चलो आ रहा हूँ।
आ जाओ।
तो आपने दोनों बार में सुना, कोई ट्रांसफार्मर बदलने के लिए भारतीय जनता पार्टी के जिलाध्यक्ष कह रहे थे। अगर उनको भी अगर जो जिलाध्यक्ष महोदय हैं, जो उनकी भी जो भाषा शैली अगर थी, अगर वे भी सीधे सीधे पहले ये बताया जाता कि भाई ये वाला काम है और बजाय वो कनिष्ठ अभियंता के, क्योंकि जिम्मेदार वहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण उपमंडल अधिकारी हुआ करता है या फिर एक्सियन हुआ करते हैं जो क्षेत्र के खासकर बिजली विभाग के सर्वे सर्वा हैं। खैर, जिलाध्यक्ष साहब ने फ़ोन जेई को किया और जेई का जवाब आपने सुना और इस सब के बाद में हुआ ये कि देर शाम को आप ये देखिए आदेश जारी हुए और इन आदेश के अंदर जेई साहब का कनिष्ठ अभियंता साहब को सस्पेंशन का ऑर्डर मिल गया, उनको सस्पेंड कर दिया गया और सस्पेंशन के दौर में उनकी जो ड्यूटी होगी वो फरीदाबाद में होगी। आज सोशल मीडिया पर, Facebook पर आप देखें तो तमाम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हों या फिर आम लोग जो जनता से जुड़े हुए लोग होते हैं, ये वायरल है। कोई भाजपा के जिलाध्यक्ष को ठीक बता रहे हैं तो कोई जेई के पक्ष में भी बात कर रहे हैं। इस सब के बाद में जेई ने भी अपना पक्ष रखा था, जो जूनियर इंजीनियर हैं उन्होंने भी अपना पक्ष रखा सोशल मीडिया पर आकर के और ये कहा कि उनको भाजपा के जिलाध्यक्ष ने धमकी दी। मैं इस लिहाज से इसलिए आपसे कह रहा था कि शब्दों का चयन, शब्दों की शैली और जो भाषा की मर्यादा है, ये बहुत बड़ा आईना होता है और इसको सामने रख करके यदि कोई भी व्यक्ति उसके लिहाज से चलेगा, चाहे वो जनता से जुड़ा हुआ व्यक्ति हो, चाहे वो सरकारी अधिकारी अधिकारी कर्मचारी हो, चाहे वो जनप्रतिनिधि हो और या फिर सत्ता के अंदर दखल रखने वाले लोग। आज पूरे दिन इस मसले को लेकर के चर्चा रही और मैं भी आपके पास एक सवाल छोड़ करके जा रहा हूं। क्या आप इसके अंदर जूनियर जो इंजीनियर हैं जेई पवन अग्रवाल, जिन्होंने कि एक जनता से जुड़े हुए व्यक्ति के बारे के लिए बिना किसी रिगार्ड के शब्द बोले, दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी के जिलाध्यक्ष हैं Charan Singh Tewatia, जो कि सीधे सीधे इलाज करने की बात कर रहे थे, आप इनमें से किस चरित्र और किस व्यक्तित्व की बातों से कितना सहमत हैं? और सबसे प्रमुख बात कि क्या जनता से जुड़े हुए जो जनता की सेवा के लिए नियुक्त अधिकारी कर्मचारी होते हैं, क्या वो वाकई निरंकुश हो रहे हैं? क्या उन पर अंकुश लगाए जाने के लिए कुछ और सख्त और कठोर कदम उठाने की जरूरत सरकार को है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें deshrojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें deshrojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।